नमस्कार साथियों स्वागत है आप सभी का अनेकडमी के लेट्स रैक यूपीएसी, सीएसी, हिंदी चैनल पर डब्लुएचो के बारे में आप सभी ने सुना होगा नब्लुएचो एक वैश्विक स्वास्त के क्षित्र में कार करने वाली United Nations की एक एजन्सी है, जो वैश्विक स्वास्त पर विश्व में फैलने वाली महामारियों पर और उसका समाधान कैसे किया जा सके इसके लिए एक समनवय बनाने का कार करती है विश्व के स्वास्त मानकों को तै करती है और देशों के लिए दिशा निर्देश जारी करती है तो आज के समय में आप अगर देखोगे तो वैश्विक स्तर पर जो स्वास्त की स्थितिया है वो बहुत सामान प्रणाली यहां का यह परंपरागत रूप से ही संचालित हो रही है फिर बीच में आपने देखा कि COVID-19 महामारी का दौर आया जब हमने डिजिटल हेल्थ पर कार करना शुरू किया अभी कुछ दिन पहले भारत ने G20 की अध्यक्षता की थी G20 की अध्यक्षता के दौरान तीन प्रमुख जो प्रात्मिक्टाएं तै की गई थी उनमें से एक था डिजिटल हेल्थ पर कार करना अब उन्ही प्रात्मिक्ताओं के अनुरूप जो बाते तै हुई थी उत पर WHO एक डिजिटल हेल्थ के लिए इंफ्रेस्ट्रक्चर लेकर के आया है एक प्लेटफॉर्म बनाने का प्रयास कर रहा है क्योंकि WHO का कार वैश्वेक स्थर पर सबनवे करने का भी है और जानकारी और ग्यान को साज़ा करने का भी है ऐसे में जब बात आएगी डिजिटल अवसंरचना को बनाने की वह भी वैश्विक इस्तर पर वहां पर भी WHO की भूमिका बहुत महत्पूर हो जाती है लेकिन उसकी जो आवाज है या फिर उसके लिए अगर आप एक प्रारूप की रूप में देखो के तो भारत का जो आईश्मान भारत अभियान है या फिर आईश्मान भारत जो परियोज GIDH का मतलब है Global Initiative on Digital Health ठीक है विस्तार से समझेंगे आपको एक बात यह भी पता है कि अगर हम किसी राज्य के स्तर पर जाकर जिलावार स्वास्थ सुविधाओं का आकलन करें तो हमें दिखेगा कि सरकारी अस्पताल कितने हैं या फिर निजी अस्पताल कितने वहां पर कित जो डिजिटल लेवल पर चीजों को संचालित करें तो इसका समाधान करने के लिए फिर आप एक एक बैड को कैलकुलेट नहीं करोगे फिर आप क्या देखोगे बड़े लेवल पर यानि मैक्रो लेवल पर सुविधाएं किस तरह से दी जा रही है वही इसके अंतरगत भी आपको दिखाई देगा विस्तार से समझेंगे न्यूज है डिजिटल हेल्थ प्रेटफॉर्म इंडिया जी ट्वंटी प्रेसिडेंसी इस पर सहमती हुई थी जब भारत जी ट्वंटी की अधिक्षिता कर रहा था दिसंबर में चले तो आगे बढ़ने से पहले कुछ में लिए थारे में पर चाहते हैं तो बहुत सारे चीक रषकमाय को रही हैं जैसे कि इनले प्रक्रेट हो रही हैं जुत आप सारे और करके देख सकते हो और सीख सकते हो उसके पाद कोaranव कर सकते हो अब UCSC पर भी जो आप लोगों की डिमांड है वो फिर से शुरू हो रहा है 25 सरवरी को UCSC टेस्ट कराया जाएगा सुबह 11 बजे और शाम को 5 बजे यानि 2 चरणों में तो प्रारम्बित परिक्षा या प्रिलिम्स की तैयारी चुकी बहुत जरूरी है और प्रैक्टिस सेट कर GIDH WHO शुरू करने जा रहा है तो अध्यक्षता की खास बात यह है कि डिजिटल स्वास्त पर वैश्विक पहल शुरू करने की बात इसी अध्यक्षता के अंतरगत भारत ने उठाई थी जिस पर अब WHO अमल कर रहा है तो वर्चुल फॉर्मेट में इसको लॉंच किया गया ह तो जब अध्यक्षता की गई थी तब उसके अंतरगत तीन प्रात्मित्ता वाले छित्रों की पहचान हुई थी जिसमें से एक यह था डिजिटल है तो देशों को उनकी जरतों के आधार पर उन्हें ओवरलैप से बचाना संसाधनों का समनवय करना और गुणवत्ता सुनि देखना है कि ग्लोबल लेवल पर जैसे ही कोई महामारी आती जैसे भी कोविड-19 आया था अलग-अलग देशों ने अलग-अलग तरह से प्रयासों को शुरू किया कई देश थे जो वैक्सीन बनाने में लग गए कई देश थे जो लोगों का इलाज करने में लग गए कई देशों ने टेस्टिंग के लिए प्रक्रिया को आपस में जोड़ा लेकिन इसके बीच में कहीं समनवाय बहुत अच्छे तरह से होता हुआ नहीं दिख रहा था क्योंकि देशों ने कभी ऐसी तैयारी की नहीं थी डिजिटल लेवल पर लोग एक दूसरे से नहीं जुड़े थे अब क्यों ज़रूरी था डिजिटल लुड़ना क्योंकि आपको पता है कोविड महामारी के दौर में लोगों का एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना या किसी दूसरे से मेल जोल बढ़ाना खत्रे का एक कहती है कि डिजिटल स्वास्त वर्ष 2020-2025 के आधार पर वैश्विक रणनीती बनाई जाए एक स्ट्रेटजी तै करें जो विश्व के सभी देशों को जोड़े दूसरा इसमें डबलू एचो मैनेज करेगा एक नेटवर्क को और एक प्लेटफॉर्म के रूप में इसको ब आप उठा सके तो एक विस्त्रिट धाचा बनाएं और जहां पर डबलू एचो प्रबंधित नेटवर्क की बात आ रही है उसकार्थ है नेटवर्कों का एक नेटवर्क तो हुआ देशों के इसपर पर देश अपने यहां एक नेटवर्क बनाएंगे अपने सभी स्वास्थ शित्रों को जोड़ेंगे और देशों को कौन जोड़ेगा जो सभी देश है वो जोडव एचो से टो डबलू हो बेसिकली नेटवर्कों का एक नेटवर्क की रूप में कायर करेगा ठीक देश के लाभों को समय कित करना यानि अभी हाल ही में हमने जितनी स्वास्ति सुविधाओं में प्रयोग किये उनके लाभ उठाए हैं और पहले जो उठाए हैं उनको आपस में कैसे हम जोड़ पाएं एक और मकसद आपको दिखाई देगा डिजिटल स्वास्त परिवर्तन के लिए इस पर्ष्ट प्राथमिक रूप से संचालित निवेश योजनाएं इन्वेस्टमेंट कहां हो रहा है किस तरह से हो रहा है और किस खित्र में ज्यादा निवेश करने के आवशक्ता है अब यहां पर इसको अगर आप थोड़ा सा विस्तार से समझें तो माली यह एक देश ह है यह से एक देश है मेक्जिको देश में हैं यहां पर खारत एक और कोई देश ले लिजिए चीन neighbor यह सभी देश अलग-अलग तरह से अपने अपने स्थर पर रीमेश कर रहे हैं इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं निवेश कर रहे हैं इस पर खात सेवाउं पर अबhandedüneस माले जे किसी एक प्रोड़क्ट पर या एक तरह की सेवा पर एक तरह के स्वास्या पर निवेश किया वही इन्होंने भी कर दिया वही इन्होंने भी कर दिया वही इन्होंने भी कर दिया अभी बाकी की पांच दूसरे तरह की समस्या है रह रही थी तो अगर यह पता लग जा पाइंगे और विश्यो का बहुत बड़ा खर्च भी बचेगा ठीक है इसके अलावा डिजिटल स्वास्त संसाधनों के रिपोर्टिंग करना होगा भाई जब आप पर रहेंगे तब ही तो पता चलेगा कि कहां पर स्वास्त सुविधाइं बहतर हो रही है पार दर्श्यता में सुधार करना देश छुपाते हैं धूसरे से जानकारियों को प्रकति में तेजी लाने के लिए छेत्रों के सास्थ देशों में ज्यान के आधान-प्रदान एबू साहियोग को सुविधा जनक बनाना देशों में डिजिटल स्वास्त प्रशासन के लिए संपूर्ण सरकारी द्रिष्टकोंड का समर्थन करना यानि केवल डबलु एचों ही डिजिटल नहीं होना चाहता जो भी देश हैं जब तक वो अपने हाँ पर डिजिटल हेल्थ इंफ् समयन और इसके अगले चरण के लिए सकनीकी तथा वित्ती सहायता को भी बढ़ाने की बात कई गई है अब थोड़ा साथ देखें इसके घटक कौन-कौन से इसमें चार प्रमुख बाते आपको दिखाए देंगी इसे टॉपिक आपको कठिन जरूर लगते हैं लेकिन अगर प्रश्ण बहुत स्पेसिक रूप से में जीयस पेपर वन में जीयस पेपर टू में या जीयस पेपर थ्री में पूछ लिया जाता है तर तभी कर पाएंगे जब आपने इसको इन डीटेल पढ़ा होगा चार बाते हैं पहला है कंट्री नीट्स ट्रेकर यानि देशों को अ तीसरा कहता है ट्रांस्वार्मेशन टूल बॉक्स तो डिजिटल हेल्थ में चेंजेस अगर हमें करने हैं एकॉनमी को अपने हेल्थ सिस्टम को तो उसके लिए बहुत सारे उपकरण चाहिए होंगे बहुत सारे अप्लिकेशन चाहिए होंगे जिने हम टूल्स कह रहे हैं उनकी आवशक्ता पड़ेगी अगला है नॉलेज एक्सचेंज वही जो मैंने आपको बताया कि भाग लेने वाले जो भी देश हैं उनके अंतरगत ग्यान को अर्थात नॉलेज को अर्थात रीसर्च को एक दूसरे के साथ साजह भी किया जा सके तो यह चार प्रमुक बाते इस हेल्थ इनिशियेटिव के अंतरगत आपको देखने को मिलेंगी अब बात करते भारत की क्या भूमिका है तो भारत की एक भूमिका आपको G20 के तहत दिखाई दे रही है कि G20 के अध्यक्षता के दौरान इस पर चर्चा हुई थी इसके लावा एक दूसरी भूमिका है जैसा मैंने आफसे कहा कि एक अग्जांपल सेट करता है भारत की आईशमान भारत की ओजना आईशमान भारत दिजिटल मिशन एक बहुत बड़ी पर योजना है जो भारत के अंतरगत एक बहुत बड़ी आबादी को आपस में जोड़ती है तो विशू के लिए एक मौडल ह हो सकता है उधारण हो सकता है वहाँ पर लाखो की आबादी है करोणों की आबादी है यहाँ पर आप देखोगे तो अर्बू में आपको आबादी दिखाई देती लगबग 140 करोड के आसपास माल लेते हैं कि उसमें से अईश्मान भारत में 50 करोड लोग भी जुड़ गए फ होता है इसकी परिभाशा बताईए इसके घटक बताईए फिर वैशुक स्थितियों पर चर्चा कीजिए तो आपको बताना है कि डिजिटल हेल्थ केर बेसिकली चिकित्सा देखभाल वित्रण की प्रणाली है अगर हेल्थ केर की बात करें तो आप सोचों कि डॉक्टर इं सेंक आसान कर सकते सुलब कर सकते सचता कर सकते हैं इसमें कुछ चीजें मोबाईल होस्पिटल है जो कुछ खास समय के लिए खास जरूतों को पूरा कर सकते थे दूसरा है आई टी यानि कि स्वास्त सूचना प्रध्योगी की इन्फॉर्मेशन एंट टेक्नोलोजी को हम हेल्थ के सक्टर से जोड़ पाएं तीसरा पहनने योग उपकर अरजिने हम वेरेबल डिवाइसे कहते हैं आपने देखा है कि स्मार्ट वाचेस आने लगी हैं जो लोगों की हेल्थ को ट्रैक करती हैं और भी अन कई तरह के विरेवल डिवाइसे साते हैं जिनको आप लगा करके शरीर में पहन करके अपने शरीर की मॉनिटरिंग कर सकते हो इसके अलावा टेली हेल्थ और टेली स्वास्थ सुविधा उपलब्द करा पाएं माली जैसी कोई स्थिति आ गई फिर आप एक वेरेबल पहन करके डॉक्टर को कुछ आकड़े प्रोवाइड करा सकते हैं शरीर की स्थिति इस वक्ट यह चल रही थर्माइमेटर यूज़ कर सकते हैं उन्होंने वहां से आपको मैडिसिन वगेरा लिख करके दे दी और व्यक्तिकत चिकिस्ता जैसी श्रीणिया शामिल है कोई व्यक्तिकत रूप से निजी रूप से आपकी स्वास्त देखभाल कर रहा है तो यह सबी चीज़े डिजिटल हेल्थ केर का एक हिस्सा हो सकती है चलिए अब बात करते हैं कि भारत ने कौन-कौन सी पहल अभी तक की है तो सबसे बड़ा मिशन यही है आईश्मान भारत डिजिटल मिशन दूसरा है ई संजीवनी टेली कंसल्टेशन सेवा जहां पर आप फोन के माध्यम से दवाओं की जानकारी को ले सकते हो अगला है आईश्मान भारत प्रधानमंत कि कहां पर टीका लग रहा है ठीक तो ट्रैकर भी था आपको लोकेशन भी देता था कि कहां पर इस वक्त टीका आपका लगाया जा सकता है दूसरा उसका जो टीका करल हुआ उसका रिकॉर्ड भी रिकॉर्ड भी रखता है और साथी प्रमाणन भी देता है आपको प्रमाण प्लूक लागू किया है इसते ही विश्व को सीखने की बात की जा रही है अब ज़रा सवाल लेखें ये विश्व स्वास्त संग्ठन द्वारा हाल ही में जारी की गई डिजिटल स्वास्थ पर वैश्विक पहल क्या है भारत की भूमिका पर चर्चा करते हुए इसके इक्षा में जूटे नहीं क्योंकि प्रश्ण छूटने का मतलब होता है कि आपका बाकी जो इस्टुडेंट्स हैं उनसे पीछे चले जाना बाकी ऐस्पेरेंट्स अगर आप से आगे होंगे उसरा आपको अपने आप में एक अच्छा स्कोर करने में और एक फाइनल लिस्ट म आने में दिक्कत होगी ज्यान रखेगा इस प्रशन का उत्तर लिखने की कोशिश कीजिए 250 शब्दों में या अगर नहीं हो पा रहा तो 150 शब्दों में लिखने का प्रयास कीजिए ठीक है अगर कोई भी थमस्या आपको लगती है आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकत बढ़ते रहे अपना ख्याल लखिए शुक्रिया